राहुल गांधी पर एक बार फिर से मुसीबतों का पहाड़ टूटा है। हर दिन किसी न किसी परेशानी की वजह से राहुल गांधी को जूझना पड़ रहा है। कभी खुद राहुल गांधी अपने लिए परेशानियों को बुलावा दे देते हैं तो कभी परेशानियां खुद उनकी झोली में आ जाती है। परेशानी और राहुल गांधी का मानो पुराना रिश्ता सा बन गया है। अभी हाल ही में उन पर कई केस दर्ज हुए। अब एक बार फिर राहुल गांधी और कांग्रेस कर्नाटक में घिरती हुई नजर आ रही है। दरअसल कांग्रेस नेतृत्व की MUDA घोटाले पर चुप्पी कर्नाटक में पार्टी की स्थिति को कमजोर कर रही है। मुख्यमंत्री सिद्धारमैया को राजनीतिक रूप से अलग थलग कर दिया गया है और पार्टी का भविष्य राज्य में अनिश्चित दिख रहा है। तो किस तरह कर्नाटक की राजनीति की वजह से राहुल गांधी और कांग्रेस में आ चुका है टर्निंग पॉइंट, बताएंगे आपको हमारे खास शो टर्निंग पॉइंट में। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। अपने झूठ पर चुप है राहुल गांधी, MUDA घोटाले में कांग्रेस पर लटकी तलवार। MUDA घोटाले के सामने आने के बाद से कांग्रेस नेतृत्व की चुप्पी कर्नाटक में पार्टी की स्थिति को खतरे में डाल रही है। इस घोटाले ने राज्य सरकार को हिला कर रख दिया है। कांग्रेस के शीर्ष नेता राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, केसी वेणुगोपाल और रणदीप सुरजेवाला, इन चारों ने दिल्ली में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार से दो बार मुलाकात की ताकि कोई रणनीति बनाई जा सके। इन बैठकों के बावजूद भी कर्नाटक हाई कोर्ट द्वारा मामले में कार्रवाई पर रोक लगाने से इनकार और प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी की जांच के बाद भी कांग्रेस का हाईकमान चुप है। अब इसकी वजह क्या हो सकती है, फिलहाल ये अभी नहीं पता चल सका है। कांग्रेस के शीर्ष नेताओं की इस चुप्पी ने मुख्यमंत्री सिद्धारमैया को राजनीतिक रूप से अलग थलग कर दिया है। संकट को सुलझाने में माहिर माने जाने वाले सिद्धारमैया को अब इस संकट से निपटने के लिए स्थानीय समर्थन पर निर्भर रहना पड़ सकता है। हालांकि पार्टी के अंदर कई लोग मानते हैं कि शीर्ष नेतृत्व की ये चुप्पी सरकार की छवि को नुकसान पहुंचा रही है और राज्य में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का मनोबल भी गिरा रही है। पूर्व कांग्रेस सांसद डीके सुरेश ने जनता के गुस्से का अंदेशा जताते हुए कहा कि नेताओं को विकास पर ध्यान देना चाहिए और अदालत को फैसले करने देना चाहिए। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए ये भी कहा कि जनता खुश नहीं है कि अलग-अलग पार्टियां एक दूसरे पर आरोप लगा रही है। अगर नेता विकास पर ध्यान नहीं देंगे तो जनता सड़कों पर उतर सकती है और जैसा कि पहले भी हुआ है, पत्थरबाजी शुरू हो सकती है, चाहे वे कांग्रेस हो, बीजेपी हो या जनता दल हो, कोई नहीं बचेगा। ये हालात बन सकते हैं और मैं पहले से ही चेतावनी दे रहा हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई राजनीतिक रैलियों में MUDA घोटाले का जिक्र करते हुए कांग्रेस पर हमला बोला है। इसके बावजूद न राहुल गांधी और न ही मल्लिकार्जुन खड़गे ने सिद्धारमैया का बचाव किया या बीजेपी की आक्रामक बयानबाजी का कोई जवाब भी नहीं दिया। इस बार कांग्रेस के मंत्री का कहना है कि इस चुप्पी के कारण एक खतरनाक धारणा बन रही है। ऐसा लगने लगा है कि सिद्धारमैया 2.0 के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार बस एक लूट पार्टी बन चुकी है। पिछले ढाई महीने से पूरा मंत्रिमंडल आरोपों का बचाव कर रहा है, जबकि उनका ध्यान शासन पर होना चाहिए। वहीं सूत्रों ने बताया है कि पार्टी के अंदर असंतोष बढ़ रहा है। हम इस लगातार बचाव की स्थिति से थक चुके हैं। इस मुसीबत के लिए मुख्यमंत्री के करीबी लोग जिम्मेदार माने जा रहे हैं। जब सीएम ने विवादित जमीन वापस करने का फैसला किया तो हमें इसकी कोई जानकारी नहीं थी। ये हमारे लिए पूरी तरह से चौंकाने वाला मामला था। अब डीके शिवकुमार को अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए सीएम ने मैसूर दशहरा समारोह के दौरान बिना अपने शासन का जिक्र किए घोषणा कर दी कि कांग्रेस सरकार अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा करेगी। वहीं डीके शिवकुमार भी इस मुद्दे पर असामान्य रूप से चुप नजर आ रहे हैं, जिससे इस संकट से निपटने में नेतृत्व की अनिश्चितता और गहरी हो चुकी है। पिछले हफ्ते जब एआईसीसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से MUDA घोटाले पर ईडी की जांच के बारे में पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि हम समय आने पर निर्णय लेंगे। इस बात ने कई लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि कांग्रेस नेतृत्व कब निर्णायक कदम उठाएगा। क्या वे हरियाणा चुनाव के बाद तक इंतजार करेंगे या महाराष्ट्र चुनाव से पहले कुछ करेंगे भी। फिलहाल इस मामले पर स्पष्टता की कमी और शीर्ष नेतृत्व की चुप्पी कांग्रेस को कर्नाटक में मिली जीत का नुकसान करा सकती है। हाईकमान ने न सिर्फ MUDA मुद्दे पर चुप्पी साधी है, बल्कि उन कई वरिष्ठ नेताओं जैसे कि एमबी पाटिल, बसवराज आरजी थिम्मापुरा और बसवराज राय रेड्डी पर भी कोई टिप्पणी नहीं की है, जिन्होंने खुलेआम मंत्री पद पर रुचि भी दिखाई। जबकि घोटाले की बात से राज्य में राजनीतिक तनाव बढ़ा हुआ नजर आ रहा है। सिद्धारमैया के समर्थन में खड़े होने के बजाय कई नेता खुद को शीर्ष पद के लिए तैयार कर रहे हैं। इन मंत्रियों के खिलाफ किसी भी निर्देश या अनुशासनात्मक कार्रवाई की कमी ये सवाल उठाती है कि कर्नाटक में हो रहे घटनाक्रमों पर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व चुप क्यों है। आखिर कर्नाटक में MUDA साइट आवंटन मामले पर विवाद के बीच भारतीय जनता पार्टी ने मंगलवार को बेंगलुरु में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के परिवार द्वारा चलाए जा रहे एक ट्रस्ट को भूमि आवंटन का मुद्दा उठाया और आरोप लगाया कि कांग्रेस नेताओं के परिवार भूमि हड़पने में लगे हुए हैं।
मंगलवार को प्रेस वार्ता में वरिष्ठ भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद ने यह आरोप लगाया कि कर्नाटक की कांग्रेस सरकार ने संदिग्ध परिस्थितियों में खड़गे के परिवार द्वारा संचालित सिद्धार्थ विहार ट्रस्ट को पाँच एकड़ जमीन आवंटित की है और उन्होंने इस मामले में उठ रहे सवालों पर कांग्रेस अध्यक्ष से मुद्दे की पारदर्शिता और ईमानदारी पर जवाब की मांग की है। उन्होंने कहा कि आश्चर्य की बात है कि सिद्धारमैया सरकार ने बेंगलुरु में एक हाईटेक डिफेंस इलाके में आर एंड फैकल्टी स्थापित करने के लिए पाँच एकड़ जमीन आवंटित की है और दिलचस्प बात यह है कि पाँच एकड़ जमीन खड़गे परिवार द्वारा चलाए जा रहे ट्रस्ट को इलाके में अनुसंधान एवं विकास सुविधाओं के लिए नियम तैयार करने के कुछ दिनों के भीतर ही दे दी गई थी।
कांग्रेस अध्यक्ष को देना चाहिए जवाब।
पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि ये मामला कर्नाटक में लोकायुक्त तक पहुंच चुका है और अदालत में भी लंबित है। अदालत अपना काम करेगी, लेकिन जब इस पूरे फास्ट ट्रैक आवंटन को लेकर इतनी सारी संदिग्ध परिस्थितियां हैं तो खड़गे को जवाब देना ही होगा। वे कांग्रेस अध्यक्ष हैं और राज्यसभा में विपक्ष के नेता भी हैं। भाजपा को इस मुद्दे पर कांग्रेस अध्यक्ष से पारदर्शिता और ईमानदार जवाब की उम्मीद है। भाजपा नेता ने कहा कि अगर कोई जमीन वास्तविक उद्देश्य के लिए वास्तविक ट्रस्ट को प्रामाणिक तरीके से आवंटित की जाती है तो भाजपा को कोई समस्या नहीं है, लेकिन जिस तरह से राजनीतिक नेताओं के परिवार विश्वास की आड़ में भूमि हड़पने के आंदोलन में शामिल हो रहे हैं वे गलत है। हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं। ये एक गंभीर मुद्दा बन चुका है।
प्रॉपर्टी डीलर बन गए हैं कई कांग्रेसी नेता।
उन्होंने आगे कहा कि हमें उम्मीद है कि इस मामले में कार्रवाई होगी। भाजपा नेता ने आरोप लगाया है कि जहां भी कांग्रेस सत्ता में आती है उस राज्य में ऐसे भूमि सौदे बड़े पैमाने पर शुरू हो जाते हैं। आज एक गंभीर सवाल उठ रहा है कि कांग्रेस सरकार और उसके नेताओं को जमीन सौदों से इतना मोह क्यों है? क्या उनके कुछ नेता प्रॉपर्टी डीलर बन चुके हैं?
सिद्धारमैया की पत्नी ने लौटाई जमीन।
वहीं मुदा साइट आवंटन मुद्दे पर भाजपा नेता ने कहा कि मामले की ईमानदारी से जांच की जा रही है। कर्नाटक लोकायुक्त पुलिस ने मैसूर शहरी विकास प्राधिकरण यानी कि मुदा साइट आवंटन में कथित अनियमितताओं के संबंध में एक विशेष अदालत के निर्देश पर सिद्धारमैया के खिलाफ मामला दर्ज किया है। ईडी ने भी लोकायुक्त की एफआईआर का संज्ञान लेते हुए मुख्यमंत्री, उनकी पत्नी पार्वती और कुछ अन्य लोगों के खिलाफ भूमि आवंटन मामले में जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मामला दर्ज किया है। हालांकि सोमवार को सिद्धारमैया की पत्नी पार्वती ने ईडी को पत्र लिखकर MUDA स्कैम से जुड़े चौदह प्लॉट लौटा दिए हैं। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने सोमवार को मैसूर शहरी विकास प्राधिकरण से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और कुछ अन्य लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया, जो मैंने आपको पहले भी बताया।
आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि हाल ही में राज्य लोकायुक्त की एफआईआर का संज्ञान लेते हुए ईडी ने मुख्यमंत्री और अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करने के लिए प्रवर्तन निदेशालय की सूचना रिपोर्ट दायर की है।
ऐसे हुआ पूरा खेल।
ऐसा दावा किया जा रहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने वो जमीन 2010 में सिद्धारमैया की पत्नी पार्वती को तोहफे में दी थी। हालांकि बाद में इस जमीन का मुदा ने अधिग्रहण कर लिया। इस जमीन के बदले में पार्वती को दूसरी जगह जमीन दे दी जानी थी। 2014 में जब सिद्धारमैया कर्नाटक के मुख्यमंत्री थे, तब उनकी पत्नी पार्वती ने मुदा की 50-50 यानी कि 50-50 स्कीम के तहत मुआवजे का आवेदन दिया। इस स्कीम के तहत अगर किसी की जमीन को अधिग्रहित किया जाता है तो बदले में दूसरी जगह जमीन दी जाती है। मसलन अगर किसी की 2 एकड़ जमीन अधिग्रहित की जाती है तो उसे दूसरी जगह 1 एकड़ जमीन दी जाती है। वहीं राहुल गांधी और कांग्रेस पर आई इस मुसीबत को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताते जाइएगा। फिलहाल टर्निंग पॉइंट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।